Hello friends, welcome to all, आज मैं आपके लिए जो वीडियो ले कहाना हो, देखिए ICICI bank का share, जबरदस rally को ready रहना मैं कहूंगा, जबरदस rally, ready तो रहोगे आप भई कमाई का मौका है, अब कमाई का मौका ऐसा क्यों आया, क्योंकि भई कमपनी ने शेर ने इतनी कमाई कर लिए तो आप भी कमा है 2019, तीन बजे, तीन बजे ये खुसखबरी आई है, अब आप सोचोंगे कौन सी खुसखबरी, चलिए जानते हैं उस खबरी को भी, खुसखबरी को भी, उससे पहले आपको दिखाते हैं, ICICI bank के details, market capitalization धाई लाग करोड के पास, पार, तीन लाग करोड जाने को तयार रह है, अब जो तीन बजे का report upload हुआ है, उसको देखिए और clearly देखिए, समझ के देखिए, बारी के से देखिए, ये सारी figure करोड में है, क्योंकि आज ICIC bank का result आ है, latest result आपके सामने प्रस्तुत है, और जो result आ है, वो कुछ इस तरीके से है, काफी important result है, कुछ इस तरीके से है, total income 21,405 करोड की दिखाई है, जहाँ पर, total अगर आप interest इंटरस्ट ही देखोगे, तो 17,980 करोड का interest इस quarter में, बहुत बढ़िया, यही interest देखिए, अगर आप देखें, तो 17,292 करोड का था पिछले, यानि कि मार्च 2019 में, पिछले quarter में, और total income 20,913 करोड थी, मार्च quarter में, यह तो ठीक है, मार्च quarter के गम परिजिन में, तो jump ही है, लेकिन important हो जाता है देखना, जून 2018 करोड जहाँ पर interest income 14,722 करोड थी, तो वहाँ से बढ़िया चलांग लगाया, मैं कहूंगा इसको awesome, बहतरीन चलांग, अगर total income की बात करूँ, तो 18,574 करोड से सीधे 21,405 करोड पहुचना, almost यह मान के चलिए, अठाइस सो करोड का jump total income में, बहुत बढ़िया, बहुत बहतरीन, awesome मैं कहूंगा, आप operating profit देख लिए, अठावन सो करोड से 6300 करोड, 500 करोड का सीधे सीधे फाइदा, इवन अगर आप देखें, मार्च से compare करें, तब भी बहतरीन है, चलिए यहां पर बात, income तक ही नहीं, profit तक जानी चाहिए, तभी मजा आता है, अब हम profit भी देखते है, profit for the period, और bank का share का, हमेसा में आपको बहता हूं कि bank का share का एक important चीज जो देखनी होती है, NPA, 1908 करोड का profit दिखाया है, जो की पिछले quarter में मात्र 968 करोड था, 1000 करोड का jump profit के अं यहीं पर अगर मैं June quarter की बात करूँ, तो 119 करोड का loss दिखाया था June quarter में, पिछले साल 2018 की बात है, 119 करोड का loss, तो आप यहां देखे, किसी तरीकी से भी देखे, win-win situation, rally आएगी, share बिलकुल vertical, मतलब चंदरयान मनने वाला है, यह share यह मान के चलिए, चंदरयान 2, ऐसा दे stock का, NPA जरूर देखे, result देखते हैं, तो NPA जरूर देखे, क्या उसमें improvement हुई है, या improvement नहीं हुई है, सबसे पहले current gross NPA की बात करता हूँ, जो 6.49% है, अगर मैं पिछले मार्च से compare करूँ, तो 6.70 से यह गिरा है, NPA गिरना, खुश खबरी, अगर June पिछले साल 2018 से compare करू तो 8.81% से यह गिरा है, बहुत बढ़िया, बहुत positive, net NPA 2.06% था मार्च में, इस बार कितना है, 1.77%, बहुत बहतरीन, अगर पिछले June के बात करूँ, तो 4.19% से 1.77% आया, मुझे तो यह almost मतलब ऐसा लगा है, win-win situation, बहुत ही बढ़िया, NPA बढ़िया, profit बढ़िया, income मतलब यह share, चपरतस rally को तैयार हो सकता है, ऐसे result के बाद भी अगर investor इसमें interested नहीं होंगे, तो कब होंगे, यह देखिए, अब ICIC bank के share को आपने देखा, किस तरीके से, अगर इसका volume आप देखें, चपरतस volume trade हुआ था, Friday को, मतलब 1.74.000.000.000 shares trade हुए थे, जो कि पिछले 30. के average से काफी उपर है, और अगर मैं technicals पर जाऊं, तो मैं कहूंगा, इस से बढ़िया opportunity दुबारा नहीं, यह देखिए, जुलाए 2018, यह share ने low बनाया था, बिल्कुल, almost 257 के आप, उसके बाद जो rally इसने दिखाई है, यह देखिए, बिल्कुल, उपर जाता है, नीचे जात और इस बार भी मैं कहूंगा, कि इसका जो यह down था, जिस तरीके से मई में down आया था, और यहां पर मान के चलिए, यह कितने point का high था, यहां से 376 से CD444 गया था यह, और इस बार का देखिए, जो low है 402 से, यह 500 के level को बहुत जल्दी पार करने वाला है, बहुत बढ़िया, यह आप weekly level पर देख रहे हैं, अगर मैं daily level पर आपको इसका चार्ट दिखा हूँ, तो किस तरीके से यह daily level का चार्ट है, बढ़िया यहां पर positive momentum देखने को मिल रहा है, मुझे लग रहा है कि यह share इस trend line तक आएगा, लेकिन इस result से असा नहीं लग रहा कि यह trend line तक आएगा जो यह gap down pattern था ना, यह gap up pattern इसने support का काम किया है यहां पर, इससे उपर ही पहले ही इसने bounce back देख रहे हैं, अब यह result सीधे आपको पहला target मैं कहूंगा, 444, 450 का पहला target मैं आप लगा सकते हो, यह था ICICI bank का share चलिए, अगर आपको यह video अच्छा लगा तो share जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नेकर तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें, और आपको यह result कैसा लगा, comment के थूर जरूर बताए, thank you, thank you for watching the video.